महाराष्ट्र परिवहन विभाग का बड़ा फैसला, एसटी ड्राइवर्स को मिलेगा 225 रुपये भोजन भत्ता। समय पर भोजन न मिलने की आ रही थी शिकायतें। महाराष्ट्र में कोरोना महासंकट के दौरान बेस्ट बस की ड्यूटी में लगे राज्य परिवहन के कर्मचारियों को अब 225 रुपये भोजन भत्ता दिए जाएंगे। यह घोषणा महाराष्ट्र के परिवहन मंत्री अनिल परब ने की है। मुंबई समेत पूरे महाराष्ट्र में तकरीबन एक हजार बेस्ट बसों में राज्य परिवहन के साढ़े चार हज़ार बस ड्राइवर अपनी सेवाएं दे रहे हैं। इन सभी को अब 225 रुपये भोजन भत्ते के रूप में दिए जाएंगे। राज्य के अलग-अलग हिस्सों में बेस्ट बस में अपनी-अपनी सेवाएं दे रहे राज्य परिवहन के कर्मचारियों के रहने और खाने-पीने की व्यवस्था का जिम्मा एक निजी कंपनी को दिया गया है। हालांकि कंपनी की तरफ से दिए जाने वाले भोजन की टाइमिंग और कर्मचारियों की ड्यूटी की टाइमिंग का मेल न हो पाने की वजह से कई कर्मचारियों को खाने-पीने की समस्या होने लगी थी। इस संदर्भ में अनिल परब के पास कई सारी शिकायतें गईं, जिसके बाद उन्होंने जिस कंपनी को ठेका दिया गया था उसे रद्द करते हुए कर्मचारियों को भोजन भत्ता देने का फैसला किया है। अब ऐसे कर्मचारियों को रोज नगद भोजन भत्ता दिए जाने की व्यवस्था की गई है। Special desk, TV one India.
Latest update और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।